नमस्कार दोस्तों, इंडियन डिप्लोमेसी की एक बार फिर से जीत हुई है। क्यों जीत हुई है? क्योंकि देखो, आपको पता है कि पिछले महीने अप्रैल के महीने में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस थी। इसराइल और ईरान का जो अपना कॉन्फ्लिक्ट था वो अपने चरम पर पहुंच चुका था। क्यों पहुंचा था? Because एक अप्रैल को क्या किया था इसराइल ने कि ईरान की जो एम्बेसी थी जो कि सीरिया के अंदर में मौजूद थी उसके ऊपर में अटैक कर दिया था और इस अटैक के अंदर में आईआरजीसी के बहुत बड़े बड़े कमांडर्स की डेथ हुई थी। और आईआरजीसी एक तरीके से मतलब समझ लो ईरान की पूरी सबसे बड़ी पैरामिलिट्री है, कई बार मैं बता चुका हूँ। तो आईआरजीसी के जब कमांडर्स मरे थे तब वहाँ पर ईरान के जो लीडर थे, जो सुप्रीम लीडर हैं वहाँ पर अयतुल्ला खुमैनी, उन्होंने कहा था कि हम इसका कंप्लीटली बदला लेंगे, पूरा प्रॉपर रिवेंज की उन्होंने बात करी थी। और ऐसा इंटेलिजेंस के द्वारा बताया गया था कि ट्वेल्थ अप्रैल के बाद ही जो है इसराइल ईरान जो है ट्वेल्थ अप्रैल के बाद ही अटैक करेगा, क्योंकि रमज़ान का महीना चल रहा है और इस टाइम पर ऐसा कोई भी अटैक नहीं किया जाएगा। तो ट्वेल्थ अप्रैल के बाद ठीक जैसा कि कयास लगाया गया था ठीक वैसा ही हुआ। थर्टीन्थ अप्रैल को ईरान ने इसराइल के ऊपर में अटैक कर दिया और डायरेक्ट अटैक किया, आपने किसी प्रॉक्सीज की इसमें मदद नहीं ली, जैसे पहले वो हुदीज की मदद लेता था या हिजबुल्लाह के थ्रू लड़ाई लड़ रहा है या हमास के थ्रू लड़ाई लड़ रहा है, नहीं, इस बार ईरान ने डायरेक्टली अटैक कर दिया इसराइल के ऊपर। और जब ये अटैक किया उसके बाद जो है बोला यह गया कि अब शायद वर्ल्ड वॉर शुरू हो जाएगा, बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने बोला कि बहुत प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। तो उसके बाद एक और घटना हुई तेरह अप्रैल के बाद ही, एक शिप थी एमएससी एरीज नाम की। तो ये जो शिप थी इसकी लोकेशन ट्रैक की गई, तो बारह अप्रैल को इस शिप की लोकेशन जो है ये यहाँ पर यूएई के पास आ रही थी, ये पर्शियन गल्फ वाला पूरे एरिया में इस शिप की लोकेशन आ रही थी। इस शिप पे क्या था, ऑब्वियस सी बात थी, पेट्रोलियम ऑयल मतलब इस शिप पर लादा हुआ था और इस शिप का नाम था एमएससी एरीज। अब इस शिप के बारे में आगे चल करके आपको पूरी जानकारी दूंगा और फिर बताऊंगा कैसे इंडियन डिप्लोमेसी की जीत हुई इसमें। फिर इस शिप को दोबारा से नेविगेट किया गया और पंद्रह अप्रैल के आसपास यहाँ पर इस शिप को ईरान के कोस्ट पर पाया गया जब दोबारा इसको नेविगेट किया गया। तो उसके बाद ईरान ने कंफर्म किया कि भाई इस शिप पर हमने अपना हेलीकॉप्टर से एक मिशन किया है और इस शिप को हमने कैप्चर कर दिया है। तो फिर सवाल हुआ कि भाई क्यों कैप्चर कर दिया? अब देखो एमएससी एरीज जो नाम की शिप है, जो ये कंपनी है, इसका मतलब है मेडिटेरियन शिपिंग कंपनी, और ये जो एमएससी कंपनी है बहुत बड़ी शिपिंग कंपनी है, मेडिटेरियन शिपिंग कंपनी, ये एक इटालियन स्विस ग्रुप की कंपनी है। तो भाई इसको क्यों कैप्चर कर लिया ईरान ने, इनसे क्या दुश्मनी? अब हुआ क्या था, आप लिंक समझो। ये इटालियन ग्रुप की जो कंपनी है वो पोर्टुगीज फ्लैग था इस पर, लेकिन यहाँ पर आपको बता दूं कि एमएससी के अंदर में पैसा जो है इस पूरे शिपिंग कॉर्पोरेशन के अंदर में वो एक और कंपनी का लगा हुआ है जिसका नाम है जोडियाक मैरीटाइम। और जो जोडियाक मैरीटाइम कंपनी है उसमें बहुत बड़े शेयर जो हैं वो इसराइल के बहुत बड़े बिलियनियर हैं, आप भी जानते होंगे, याल ऑफर्स, इनका पैसा लगा हुआ है इस कंपनी में। तो इस कम, इस कंपनी में याल ऑफर्स ने पैसा लगाया हुआ है जोडियाक मैरीटाइम में, और जोडियाक मैरीटाइम ने इनके साथ मिलकर के ये वेंचर किया था एमएससी के साथ मिलकर के। तो बेसिकली जो ये शिप है जो कि पोर्टुगीज फ्लैगशिप थी उसको जब कैप्चर किया गया वो इसलिए कैप्चर किया गया क्योंकि वहां पर इजरायली बिजनेसमैन का पैसा लगा हुआ था, और यही रीजन ईरान ने दिया क्योंकि ये इजरायली लिंक शिप है इसलिए हम इसको कैप्चर कर रहे हैं। अब जैसे ही शिप को कैप्चर किया गया तो प्रॉब्लम इंडिया के लिए क्या खड़ी हुई? प्रॉब्लम ये इंडिया के लिए खड़ी हुई कि उस शिप पर पच्चीस क्रू मेंबर थे और उस पच्चीस क्रू मेंबर्स में से सत्रह Indian crew members थे।
अब सत्रह Indian Crew Members के अलावा भी यहाँ पर जो क्रू मेंबर्स थे वो दूसरी दूसरी कंट्री के, जैसे पाकिस्तान के थे, फिलिपिनो थे कुछ यहाँ पर मौजूद इसमें क्रू मेंबर्स। तो ये बात आप समझ लो कि एक बात और याद रखना यहाँ पर इस पूरे मामले में कि जो सत्रह Indian Crew Members वहाँ पर फंसे हुए थे, तो सबसे पहली कंट्री जिसने इस पूरे मामले को परस्यू किया था वो इंडिया ही थी। बाकी किसी कंट्री ने इसमें अपने क्रू मेंबर्स के लिए, अपने कंट्री के नेशनल्स के लिए कोई स्टेप नहीं उठाया। सबसे पहली कंट्री इंडिया ने उठाया। हुआ क्या कि ये घटना पूरी पंद्रह अप्रैल को कंफर्म हुई और पंद्रह ही अप्रैल को आपको ये बगल में आर्टिकल दिख रहा होगा नीचे कि s jaishankar साहब जो कि हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, उन्होंने सीधा सीधा कॉल पर बात करी किससे, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर आमिर हुसैनी से। उन्होंने कहा भाई ये सत्रह जो Indian Crew Members हैं इनको आप छोड़ दो, ये हमारे मेंबर्स हैं और इनके रिलीज की अब बातचीत की जाए। तो पहले तो एकदम आमिर हुसैनी ने इसको डिक्लाइन किया कि नहीं नहीं रिलीज तो एकदम से नहीं कर सकते, हाँ परस्यू करते हैं मामले को, डिप्लोमेटिकली देखते हैं क्या मामला है, उसके बाद हम जांच करेंगे और उसके बाद कुछ स्टेप लिया जाएगा। तो उन्होंने कहा कम से कम हमारे डेलीगेशन को तो मिलने दो हमारे Indian Crew Member से। तो उन्होंने कहा ठीक है आपका डेलीगेशन मिल सकता है। तो पहले s jaishankar साहब ने बात करी, उसके बाद उन्होंने प्रेस रिलीज निकाला ईरान ने बाकायदे कि जो 17 Indian Crew Members हैं तो इंडिया का जो डेलीगेशन है वो उनसे मिल सकता है प्रॉपर तरीके से। तो फिर पहले तो इसी तरीके से डिप्लोमेसी वर्क करती है कि एक स्टेप आप एक बार में लेते हो। तो उसके बाद हमारा डेलीगेशन उनसे मिला और उसके बाद लगातार उस डेलीगेशन की बात ईरान के फॉरेन मिनिस्टर आमिर हुसैनी से हो रही थी कि हमारे क्रू मेंबर्स को कैसे रिलीज़ किया जाए, क्या टर्म्स होंगे, क्या कंडीशंस होंगे। और आज ये न्यूज़ आई है कि अब जो ईरान की गवर्नमेंट है उसने ये डिसीजन लिया है कि हम वो सारे जो मेंबर्स हैं क्रू मेंबर्स, अब सोचो इंडिया की डिप्लोमेसी की वजह से बाकियों का भी फायदा हुआ, बाकी भी क्रू मेंबर्स को छोड़ने का डिसीजन लिया गया। सारे 25 क्रू मेंबर्स जो थे, जो कि दूसरी कंट्री से थे, फिलीपींस से थे, कुछ फिलिपिनो थे वहां पर, कुछ पाकिस्तानी थे, उन सबको एक साथ छोड़ दिया जाएगा। तो पच्चीस पच्चीस जो क्रू मेंबर्स थे सबको छोड़ दिया जाएगा, जिसमें से सत्रह Indian Crew Members भी होंगे। लेकिन इसमें ईरान ने एक चीज़ और कंफर्म करी है। ईरान ने कहा जो शिप है इसको हम अभी भी जुडिशियल डिटेंशन में रखेंगे, बिकॉज इस शिप में इसराइल का हाथ है या इसराइल से लिंक है शिप का, इसीलिए इसको हम डिटेंशन में रखेंगे, इस शिप को हम नहीं छोड़ सकते, लेकिन क्रू मेंबर्स को हम छोड़ देंगे। तो इंडिया ने बिल्कुल हाथ फैला करके एक्सेप्ट किया ये चीज़ कि हाँ बिल्कुल हमारे क्रू मेंबर्स को आप छोड़िए, शिप से हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमारे नेशनल सेफ होने चाहिए। तो आप समझ सकते हो ये पूरा न्यूज़ आपके सामने लाने का एजेंडा क्या है कि आप समझिए कि इंडियन डिप्लोमेसी इस टाइम पर कितनी ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। हाउ इंडियन डिप्लोमेसी वर्क्स, आप देखो इसराइल के साथ में, इसराइल में हमारे वर्कर्स हैं जो वो वहाँ पर फंसे थे, उनको निकाला गया वहाँ से इसराइल की सरकार से बातचीत करके, जब इसराइल के ऊपर खतरा गहराया। अब तो खैर उतना खतरा नहीं है, कोई वर्ल्ड वॉर वगैरह होने वाला है नहीं। तो जब हमारे वर्कर्स जो काम करने गए थे इसराइल के अंदर में, देखो मैं आपको पूरी कहानी बताता हूँ। इसराइल के अंदर में कंस्ट्रक्शन सेक्टर ज़बरदस्त तरीके से बूम करता है और उन कंस्ट्रक्शन सेक्टर में काम कौन करता है? इजरायली नहीं काम करते, वहां पर काम करते थे जो गजा गजा के जो गाजा स्ट्रिप में लोग रहते थे, वो सब पैलेस्टीनियंस जाते थे और वो वहां पर काम करते थे एज अ वर्कर इसराइल के कंस्ट्रक्शन सेक्टर में। अब जब ये इशू हुआ पूरा हमास के साथ में, तो गजा को पूरा ये इन्होंने ये कर दिया कि इन्होंने पूरा सील कर दिया, तो अब वर्कर्स को भी वहाँ से निकलना मना हो गया, तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर की हालत ख़राब हो गई इसराइल के अंदर में, इकोनॉमिक डाउनफॉल शुरू हो गया इसराइल का। तो इसराइल ने इंडिया की गवर्नमेंट से बात करी कि भाई आपके यहाँ पर, आपके यहाँ से हम वर्कर्स को लेकर के आते हैं, इनको ऐसे, तो पूरा एक जॉइंट प्रोग्राम किया इंडिया और इसराइल की गवर्नमेंट ने मिलकर के। फिर इंडिया ने अपने वर्कर्स को भेजा इसराइल के अंदर में, बहुत सारे वर्कर्स इसराइल पहुंचे, काम करना शुरू किया, कंस्ट्रक्शन सेक्टर को दोबारा उठाने की कोशिश की। उसके बाद क्या हुआ कि जब इसराइल के ऊपर अटैक होने शुरू हुए ईरान द्वारा और दूसरी कंट्रीज़ द्वारा, ये हिजबुल्लाह द्वारा और ये क्या नाम है इसका, हुदीस अटैक करने लगे, तो वहाँ पर भाई खतरा होने लगा इंडियन नेशनल्स को इसराइल के अंदर में। तो फिर इंडियन गवर्नमेंट ने फिर बातचीत करके जॉइंट प्रोग्राम चला करके उनको भी वापस लाने का काम किया। और दूसरी तरफ जब हमारे सत्रह क्रू मेंबर्स इंडिया के जो शिप पकड़ी गई उसमें पकड़े गए जब ईरान के अंदर में, उनको भी हमने ईरान की सरकार से बात करके छुड़ा लिया। तो जिस तरीके से आप देखते हो ना कि कतर की एक इमेज है, डिप्लोमेटिक इमेज है कि कतर डिप्लोमेसी के थ्रू मामला सुलझा देता है, तो अब कुछ कुछ ना कुछ आप कह सकते हो कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट, देखो बाकी सारे अग्रेसिव कंट्रीज हैं, पाकिस्तान टेररिस्ट कंट्री है, चाइना जो है वो बहुत एग्रेसिव कंट्री है, तो अगर आप देखो फिर फिलीपींस, चाइना, ये सारी वियतनाम, इन सारी कंट्रीज़ के आपस में इशूज़ हैं। तो अगर आप देखो पूरी तरीके से इंडिया एकमात्र ऐसी कंट्री है जो कि हर जगह पर डिप्लोमेटिकली मामले को सुलझाने की कोशिश करती है। तो India is making its impact in Middle East also, diplomatic बड़े पावर की तरह अपना इंपैक्ट बना रही है। अब जहां पर इशू रिजॉल्व हो ही नहीं सकता, जहां पर टेरिटोरियल इशूज हैं, जैसे पाकिस्तान है तो भाई अनर्गल क्लेम्स हैं पाकिस्तान के, चाइना है तो अनर्गल क्लेम है, कभी अरुणाचल को अपना दिखा दो, कभी इसको अपना दिखा दो, तो वो इंडिया एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तो बिल्कुल उसके लिए जीरो टॉलरेंस है, टेररिज्म के लिए जीरो टॉलरेंस है। लेकिन जहां पर ऐसे इश्यूज हैं कंट्री टू कंट्री के बीच में, वहां हमेशा इंडिया मामले को डिप्लोमेटिकली परस्यू करने की कोशिश करता है। And you have seen this change of stance recently. अभी आप इंडिया की डिप्लोमेसी की इतनी बात सुन रहे हो, पहले आप इतनी बात नहीं सुनते थे। पहले कई बार ऐसी चीज़ें अब आपको सुनने में आई है। पिछले अगर आप 20 साल देखो, पिछला इंडिया का 20 साल, तो उसमें आपको इंडिया की डिप्लोमेसी स्ट्रांग होते हुए नजर आई है। जैसे हमने देखा था कुलभूषण जाधव का एक पूरा केस हुआ था, कितने अच्छे से इंडिया ने उसको रिप्रेजेंट किया था। उसके बाद अब आप ऐसे डिप्लोमेटिक मामले सुनते हो जहां पर हमारी जीत होती है। तो ऐसे मामले जो हैं वो इंडिया की जो इमेज है उसको बहुत अच्छा बिल्ड करते हैं पूरे वर्ल्ड में। तो आई होप आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आ गया होगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से इंडियन डिप्लोमेसी की फिर से जीत हुई है। अब वीडियो को एंड करने से पहले unacademy टीम की तरफ से एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है दैट unacademy टीम ने अभी UPSC CSE का अपना बिगेस्ट एवर इवेंट किया था जिसका नाम था मंजिल 2024। इस इवेंट में हमने एक अनाउंसमेंट करी थी, हमने ये अनाउंसमेंट करी थी कि भाई जो हमारी कोर्स फीस है 75,000 उसको कम करके हम 24,999 कर रहे हैं आप सारे बच्चों के लिए। लेकिन ये ऑफर याद रखना सेवन्थ मई तक ही है, तो सेवन्थ मई तक अगर आप ये कोर्स लेते हो तभी आपको 24,999 में ये कोर्स मिलेगा। सिंपली आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दिया उस पर जाना है।
और उस पर जाकर के जहां यूज़ कोड का ऑप्शन आएगा वहां पर मंजिल 24 आप टाइप कर दीजिएगा कैप्स में, आपको ये कोर्स अवेल हो जाएगा। अब सिर्फ इतने प्राइस में आपको बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन और बेस्ट फैकल्टीज पढ़ा रहे होंगे। आपको ये सारे बैचेस जो भी मैं आगे बताने वाला हूँ ये सब आपके डैशबोर्ड पर मिलेंगे। जिस बैच से चाहो उस बैच से पढ़ो। आपके पास Aarambh Batch होगा जो कि Hinglish मीडियम में होगा, अगर आपको Hinglish में पढ़ना है तो इसमें Mrinal sir, Prateek sir, Sudarshan sir जैसी फैकल्टीज होंगी। फिर इसके अलावा आपको सिर्फ इंग्लिश में पढ़ना है तो आपके पास ट्राइम बैच है। इस ट्राइम बैच में सरमद सर, चेतन सर जैसी फैकल्टीज पढ़ा रही होंगी। अगर आपको सिर्फ हिंदी में पढ़ना है तो आप लक्ष्य बैच ज्वाइन कर लीजिए, लक्ष्य बैच से पढ़ लीजिए, इसमें अनुज सर, मधुकर सर जैसी फैकल्टीज पढ़ा रहे होंगे। उसके बाद हमारे पास वेरीड ऑप्शनल कोर्सेज भी हैं, जैसे history optional, geography optional, PSIR, ये सारी चीज़ें हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ उस पर जाइए, आपको ये सारे कोर्सेज मिल जाएंगे डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर। तो I hope आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.